Hello my dear students, chapter six में से आज मैं और आप मिलके एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे, वो है DNA fingerprinting. अपने लास्ट वीडियो में हम लोगों ने इसी चैप्टर में से एक टॉपिक को डिस्कस किया था, वो था ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, क्योंकि ये दोनों टॉपिक्स इंटरकनेक्टिंग हैं और ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट की वीडियो से आपको DNA fingerprinting को अंडरस्टैंड करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। ये topics examination point of view से इम्पॉर्टेंट तो हैं ही, बट ये बच्चों को थोड़ा लर्न करने में हार्ड लगते हैं, थोड़ा डिफ़िकल्ट लगते हैं। मैंने ट्राई किया है कि इन दोनों टॉपिक्स को मैं एज़ इजी एज़ पॉसिबल बना पाऊँ। सो, बच्चों, यहाँ पर ये अंकल भी डीएनए टेस्टिंग की डिमांड कर रहे हैं और नेक्स्ट पिक्चर में ये डक भी डीएनए टेस्ट का डिमांड कर रही है फॉर it's ducklings, क्योंकि ये डक थोड़ी वाइटिश है और इसके बच्चे उसको लगता है कि ये अगली हैं। सो, आज की क्लास जो बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है उसके लिए welcome you all in my channel Biology Wit and I am Yogeeta Gupta. बच्चों, please share and subscribe to my channel and bell icon को प्रेस करना मत भूलिए, क्योंकि जब जब मैं वीडियोस डालती रहूं आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और आपने मुझे कमेंट करके भी बताना है कि आप मेरे से कौन से टॉपिक्स पे और वीडियोस चाहते हो। सो, आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। बच्चों, DNA fingerprinting एक टेक्निक है जो यूज़ की जाती है to identify people by using the samples of their D N A. लोगों के डीएनए के सैंपल्स को लिया जाता है, उनको मैच किया जाता है सो that उनके बीच में क्या रिलेशनशिप है तो उसको पहचानने के लिए इस टेक्निक को यूज़ करते हैं, जिसको कहते हैं DNA fingerprinting. इस टेक्निक को इन्वेंट किया था एलेक जेफरीज ने in nineteen eighty five in the University of Leicester in England. So बच्चों, अब इस ये जो टॉपिक है इसमें यूज़ तो हुआ है वर्ड फिंगरप्रिंटिंग। आपको पता है कि हमारे हैंड की जो फिंगर्स होती हैं उनमें जो प्रिंट्स होते हैं वो भी बड़े यूनिक होते हैं। कोई भी किसी भी दूसरे पर्सन का जो फिंगरप्रिंट है वो एक दूसरे के साथ मैच नहीं करता है। बट ये जो DNA fingerprinting है ये हमारे फिंगर के प्रिंट्स की तरह नहीं होती है। यहाँ पर डीएनए में एक ऐसे टाइप के बैंड्स बनाते हैं, ये जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं, जो बड़े यूनिक होते हैं और जिनको किसी भी सर्जरी के साथ नहीं मिटाया जा सकता। हालांकि ये जो हमारे हैंड्स के प्रिंट्स होते हैं इनको सर्जरी के साथ चेंज किया जा सकता है, इनको मिटाया जा सकता है। So D N A fingerprinting is very very unique as compare to हमारे ये जो फिंगर वाले प्रिंट्स होते हैं। आपने ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में पढ़ा कि हमारे हर एक सेल के अंदर जितना भी डीएनए है, जो भी जो हमारे सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है और उनके अंदर जो क्रोमोसोम है जो डीएनए के बने हैं, वो सारा डीएनए बना होता है three into ten raise to power nine base pairs का, और वो सीक्वेंस होते हैं डिफरेंटली इन डिफरेंट इंडिविजुअल्स में, है ना। सभी हम लोग जितने भी इंडिविजुअल्स हैं सभी एक जैसे बेस पेयर्स के बने हैं, मगर सिर्फ फ़र्क क्या है हमारी उन बेस पेयर्स की सीक्वेंसिंग का, ठीक है। तो अगर हमने किसी टू पर्सन्स के बीच में कोई डिफरेंसेस देखने हैं तो हर बार डीएनए के सीक्वेंसेस को, सारे डीएनए को बाहर निकाल के उनके सीक्वेंस को देखना बड़ा डॉन्टिंग प्रोजेक्ट है और बड़ा एक्सपेंसिव है। इसलिए ये जो DNA fingerprinting है इसने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है और ये जो टेक्निक है ये फ्रीक्वेंटली यूज़ होती है टू सॉल्व मैनी केसेस। आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि हम सब इंडिविजुअल्स जो हैं उनका सेम डीएनए होता है about ninety nine point nine percent. Can you imagine? ये ये जो पिक्चर्स में आप अंकल और आंटी और ये वाले अंकल देख रहे हैं, ये सभी जो हैं एक जैसा डीएनए शेयर करते हैं। कितना? Ninety nine point nine percent. तो फिर डिफरेंस कहाँ है? Only in zero point one percent sequences में डिफरेंस है बस। ये जो बेस पेयर्स होते हैं एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थायामिन, इनके बारे में मैंने डिटेल में बात की है ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट की वीडियो में। तो सिर्फ zero point one percent base pairs का जो सीक्वेंस है उसमें डिफरेंस होने के कारण सारे इंडिविजुअल्स जो हैं वो डिफरेंट होते हैं। कितना इंटरेस्टिंग और कितनी हैरान करने वाली बात है। अब ये जो सीक्वेंस है जिनको मैंने डिफरेंस बोला, अब आप उनके बारे में ज़रा एक बार फिर से देखते हैं इस पिक्चर में। ये जो मैंने पिक्चर लगाई है इसमें देखिए ये थ्री पर्सन्स हैं, एक अंकल है, एक आंटी है और एक बच्चा है। उनका डीएनए सपोज करो ये सारी डीएनए उनके डीएनए की पिक्चर है। तो ये जो पोर्शन है जी, ये भी जीन इस बच्चे के बताता है, ये इस आंटी के बताता है और ये इन अंकल के बताता है। हो सकता है ये जीन उनके कलर को आइडेंटिफाई कर रहे हों और ये वाले जीन्स जो हैं उनकी हाइट को कर रहे हों, ये वाले जीन्स जो हैं उनके हेयर के कलर को कर रहे हों एंड सो ऑन। तो ये सारे जीन्स तो हो गए, बट उन इन तीनों में डिफरेंस कहाँ से आता है? अगर ये सब कुछ सेम सेम आपको लग रहा है तो डिफरेंस आता है यहाँ से। देखिए यहाँ पर ये जो सीक्वेंस है ये टेन टाइम्स रिपीट हो रहा है, यहाँ पर फोर्टीन टाइम्स रिपीट हो रहा है और यहाँ पर फाइव टाइम्स रिपीट हो रहा है। सिमिलरली यहाँ पर फिर से एक सीक्वेंस है जो ट्वेल्व टाइम रिपीट हो रहा है, यहाँ पर सेवन टाइम्स और यहाँ पर टेन टाइम्स। बस इन डिफरेंसेस के कारण, इन सीक्वेंसेस के डिफरेंसेस के कारण ही ये जो अंकल हैं और ये जो आंटी हैं और ये जो बच्चा है, ये तीनों की इंडिविजुअल जो हैं ये आपस में डिफरेंट हैं। ओके, तो इसका मतलब हुआ कि ये जो सीक्वेंसेस हैं ये कोई प्रोटीन्स नहीं बनाते हैं, बट ये सिर्फ ह्यूमन जीनोम का एक बहुत बड़ा पार्ट होते हैं, हमारे डीएनए का बहुत बड़ा पार्ट होते हैं और ये high degree of polymorphism show करते हैं। पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब है कि ये बार बार ये जो सपोज करो जैसे ये जो ट्वेल्व रिपीटेड सीक्वेंस इसका बेस पेयर्स का सीक्वेंस है, ये हो सकता है इस डीएनए में फिर से एक बार फिर से ये शो हो अगेन एंड अगेन, ठीक है। और इस zero point one percent sequencing को एनालाइज करना, इनके बारे में समझना कि कौन से इंडिविजुअल में कैसे ये एडजस्ट हुआ है, इस प्रोसेस को कहते हैं DNA fingerprinting. नो इसका मतलब हुआ कि DNA fingerprinting का प्रिंसिपल क्या है कि हमने उन उन पोर्शंस को, पूरे डीएनए को नहीं, हमने दो इंसानों को अगर हमने कंपेयर करना है तो उनके पूरे डीएनए को कोई आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत नहीं है, कोई उनको खोल के देखने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ हमने वहाँ पर उन रीजन्स को देखना है जहाँ पर जो डीएनए सीक्वेंसिंग में डिफरेंसेस है, उस स्मॉल स्ट्रेच को देखना है। अब उस स्मॉल स्ट्रेच, क्योंकि ये जो मैंने पहले भी बोला कि ये जो स्ट्रेचेस होते हैं स्मॉल वाले, ये अगेन एंड अगेन रिपीट होते हैं हमारे डीएनए में, इसलिए इनको रिपीटिटिव डीएनए भी कहते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैन वन, मैन टू और मैन थ्री में ये जो पहला सीक्वेंस तो चलो जो भी चल रहा था, आगे देखिए C T A C T A C T A, ये वाला जो सीक्वेंस है फर्स्ट पर्सन में फाइव टाइम्स रिपीट हुआ है, सेकंड में सिक्स टाइम्स और थर्ड में सेवन टाइम्स रिपीट हुआ है। बस यही रिपीटिशन का जो सीक्वेंस है ये तीनों जो पर्सन्स हैं इनको आपस में डिस्टिंग्विश करता है और इनको बोलते हैं शॉर्ट टेंडम रिपीट्स, क्योंकि ये शॉर्ट शॉर्ट रिपीट्स हैं, छोटी छोटी रिपीट्स हैं, इनको हम शॉर्ट टेंडम रिपीट्स भी कहते हैं, रिपीटिटिव डीएनए भी कहते हैं। अंडरस्टूड? बस इस डीएनए को ही हमने यहाँ पर देखना होता है, इसको आइडेंटिफाई करना होता है कि कौन से पर्सन में कितनी बार ये डीएनए रिपीट हुआ हुआ है।
Now जब पूरे डीएनए को, रेपिटेटिव डीएनए को, जो बल्क जीनोमिक डीएनए, जैसे मैंने आपको कहा हमारे सेल के अंदर जो पूरा जीनोम के अंदर जो जितना भी डीएनए है, हमने उसमें से सिर्फ रिपीटेटिव डीएनए को निकालना है, ठीक है। उस प्रोसेस को, जिस प्रोसेस से हमने पूरे जीनोम के, पूरे जीनोमिक डीएनए में से रेपिटेटिव डीएनए को सेपरेट करने की जो टेक्निक है, that is known as density gradient centrifugation. Density gradient centrifugation technique से पूरे जीनोम के डीएनए में से रेपिटेटिव डीएनए को सेपरेट किया जाता है। अंडरस्टूड? अब कैसे होता है, जैसे हम घर में लस्सी बनाते हैं ना मिक्सी में, तो क्या होता है, वैसे ही ये सेंट्रीफ्यूगेशन की कुछ टेक्निक होती है, उसमें जो हाई डेंसिटी वाले पीसेस होते हैं वो पेरिफेरी में साइड पे आ जाते हैं और लो डेंसिटी वाले सेंटर में आ जाते हैं। इसका मतलब टू पीक्स बनती हैं। तो ऐसे मान के चलो कि ये टू पीक्स बनती है माउंटेन की तरह। ये जो बड़ी वाली पीक है, ये वाली, ये बनाता है बल्क डीएनए, जिसकी हमें ज़रूरत नहीं है, जो निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट है, ठीक है। ये सब में सेम है, हमें तो इसकी ज़रूरत ही नहीं है। ये हो गई मेजर पीक, ये वाली, अंडरस्टूड। और ये जो छोटी पीक है ये वाली, this is small peak and this is known as satellite D N A. और ये जो सैटेलाइट डीएनए है ये वाला, ये बनाता है कितना, ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट। बस हमें इसकी ज़रूरत है। आपको समझ आ रही है? अब जो ये जो सैटेलाइट डीएनए है इसको भी हमने टू कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है। कौन से को? इस वाले वाले को, इसको टू कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। एक को कहते हैं मिनी सैटेलाइट और दूसरे को कहते हैं micro satellite, on the basis of their base composition, कि वो एडेनिन थायमिन वाला ज़्यादा कॉम्बिनेशन है उनमें या साइटोसिन गुआनिन वाला ज़्यादा कॉम्बिनेशन है। और दूसरा क्या उनके लिए क्राइटेरिया है कि वो जो रेपिटेटिव डीएनए की जो लेंथ है वो कितनी है सेगमेंट की, और थर्ड वो सीक्वेंस जो है वो कितनी time, how many times this sequence is repeated, जितने टाइम वो सीक्वेंस उसमें रिपीट हो रहा है डीएनए में, that is known as copy number. ये भी आपको एमसीक्यू में मेनी टाइम्स पूछा जाता है। नाउ ये जो मिनी सैटेलाइट है, सैटेलाइट डीएनए का जो एक पार्ट है मिनी सैटेलाइट, जो स्मॉलर पीक थी, वो शो करता है हाईली रिपीटेटिव न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस। उसमें पॉलीमॉर्फिज्म बहुत ज़्यादा है, वो बार बार हमारे डीएनए में रिपीट होता है, इसलिए माइक्रो सैटेलाइट के कंपैरिजन में हम मिनी सैटेलाइट को यूज़ करते हैं in the process of D N A fingerprinting.
ठीक है। फॉर एग्जांपल ये देखिए, ये जो सीक्वेंसिंग है ये बार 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 किसी डीएनए में रिपीट हो रही है। अब ये तो बहुत सारे क्रोमोसोम में ये वाली सीक्वेंसिंग हो सकती है, मगर हर एक इंडिविजुअल में ये इसमें वेरिएशन होती है इन the length. किसी में हो सकता है इतना हो, किसी में हो सकता है बहुत पूरा हो इतना, और किसी में हो सकता है बस इतना सा हो। तो बस इनकी वेरिएशन होती है लेंथ में अमंग the individuals. तो क्योंकि इनमें वेरिएशन होती है इसलिए हम इसको variable number of tandem repeats कहते हैं और इसको कॉमन लैंग्वेज में वी एन टी आर कहते हैं। किसको कहते हैं V N T R? Mini satellite D N A को, क्योंकि इसमें बहुत सारा रेपिटेटिव न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसिंग होती है और इसको कहते हैं वी एन टी आर। और इस मिनी सैटेलाइट डीएनए को या वी एन टी आर को DNA fingerprinting में as a radio labelled probe use किया जाता है। अंडरस्टूड? अब ये सारी बातें आप आने वाले चैप्टर्स में भी, बायोटेक्नोलॉजी के चैप्टर में भी यूज़ करेंगे। अब हम बात करेंगे कि ये DNA fingerprinting होती कैसे है, इसकी मेथडोलॉजी क्या है। अब फर्स्ट स्टेप में क्या करना है? फर्स्ट स्टेप में तो नेचुरली आपको पता है कि किसी भी इंडिविजुअल का डीएनए को क्या करना है, आइसोलेट करना है, सेल में से उसको निकालना है। सैंपल लेते हैं डीएनए का फ्रॉम the, अब ये सैंपल कहाँ से लेते हैं? वो ब्लड भी हो सकता है, हेयर फॉलिकल्स हो सकते हैं, सलाइवा हो सकता है, सीमन हो सकता है, मतलब स्पर्म्स का जो लिक्विड है वो हो सकता है, ब्लड बॉडी के टिश्यू सेल्स हो सकते हैं, चीक एपिथेलियल सेल्स हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं। अब उन सेल्स को ब्रेक डाउन किया जाता है और उनमें से डीएनए को रिलीज़ किया जाता है। अंडरस्टूड? स्टेप टू में क्या होता है कि अब डीएनए जो जब रिलीज़ हो गया, सेल में से निकाल दिया, तो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम्स जो होते हैं वो उन उस डीएनए को स्मॉल फ्रेगमेंट्स में कट करते हैं। ये देखिए, ऐसा लगता है जैसे एक सीजर की हेल्प से इस डीएनए को स्मॉल कट्स में काटा जाता है, स्मॉल फ्रेगमेंट्स में काटा जाता है। यहाँ पर भी इस पिक्चर में भी ये रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो है ये इस डीएनए को यहाँ से कट कर रहा है टू फ्रेगमेंट्स में। उसके बाद जो छोटी छोटी फ्रेगमेंट्स कट गई उसको फिर gel electrophoresis एक प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस में उसको क्या किया जाता है, अब इन डीएनए फ्रेगमेंट्स जो स्मॉल फ्रेगमेंट्स थी उनको सॉर्ट आउट किया जाता है अकॉर्डिंग टू साइज। देखिए इस प्रोसेस में क्या करते हैं, ग्लास की कुछ प्लेट्स होती हैं, उन प्लेट्स के ऊपर ऐसे वेल लाइक स्ट्रक्चर बने होते हैं, ठीक है। तो डीएनए की ये जो फ्रेगमेंट्स हैं इनको डिफरेंट साइजेस की उनको इन वेल्स में यहाँ पर डाला जाता है और इस पूरे ये जो जितना सेटअप है इसको फिर वेल्स के अंदर डाली जाती है agarose gel और इलेक्ट्रिक करंट की सप्लाई इस पूरे सेटअप को दी जाती है। इलेक्ट्रिक सप्लाई देने से क्या होता है कि जो लॉन्गर फ्रेगमेंट्स हैं वो पीछे रह जाती हैं और जो स्मॉलर फ्रेगमेंट्स हैं वो स्पीडली आगे की ओर चली जाती हैं। इस प्रोसेस को कहते हैं gel electrophoresis. क्योंकि डीएनए जो होता है वो नेगेटिवली चार्ज होता है, तो जब इलेक्ट्रिक सप्लाई दी जाती है तो डीएनए की आ, कौन सी साइड मूव करेंगी उसकी सारी fragments towards positive end, opposite side जाएंगी ना, तो लार्जर फ्रेगमेंट्स जो हैं वो पीछे रह गई और शॉर्टेस्ट फ्रेगमेंट्स जो हैं वो यहाँ पर आगे आगे चली जाती हैं इन वेल्स से। यहाँ पर जैसे हम यहाँ पर डालते जाते हैं और लॉन्गर वंस यहाँ रह जाती हैं, स्मॉलर वंस यहाँ आ जाती हैं। नाउ क्योंकि जो शॉर्टर हैं वो फास्टर मूव करती हैं as compare to longer ones. अब उसके बाद क्या हुआ, जब ये दोनों की फ्रेगमेंट्स के साइज़ में वो सेपरेट हो गई, अब उन सेपरेटेड डीएनए फ्रेगमेंट्स को ट्रांसफ़र किया जाता है एक nylon sheet या एक सिंथेटिक मेम्ब्रेन के ऊपर। और वो कैसे, वो जो जेल, जो agarose gel थी उसके ऊपर इस nylon sheets को रखा जाता है और उसके ऊपर इन डीएनए फ्रेगमेंट्स को ट्रांसफ़र किया जाता है। इस प्रोसेस को कहते हैं ब्लॉटिंग। अंडरस्टूड। नेक्स्ट स्टेप है hybridization. अब क्या हुआ, अब hybridization के लिए V N T R probe का यूज़ किया जाता है। बच्चों probe क्या होता है? probe का मतलब होता है कि ये एक डीएनए की ही सेगमेंट होती है, सिंगल सेगमेंट, जो यूज़ की जाती है for the purpose of hybridization. ये अपने जैसे कॉम्प्लीमेंट्री अपने जो बेस पेयर्स के जो न्यूक्लियोटाइड्स के जो कॉम्प्लीमेंट्स होते हैं उनको वहाँ पर वो सर्च करती है, सो that hybridization के बाद ये फिर से एक डबल स्ट्रैंडेड डीएनए बन जाए। तो तभी तो पता चलता है कि ये हम कहते हैं कि इसका डीएनए उसके उसके साथ मैच कर गया, क्योंकि सैंपल के डीएनए में ये वीएनटीआर probe डाला जाता है। अंडरस्टूड। तो a radioactive material is added which combines with D N A fragments to produce a fluorescent image. तो एक रेडियो एक्टिव सबस्टांस के कारण ये डीएनए की जो उसकी जो बैंड्स होते हैं वो फ्लोरेसेंट इमेज बनाते हैं और photographic copy of these D N A bands is made. Now उसके बाद इन बैंड्स की डिटेक्शन की जाती है, उनकी स्कैनिंग की जाती है जो हाइब्रिडाइज्ड डीएनए बना था जब उसने अपनी कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए के साथ वो जुड़ के फिर से डबल स्ट्रैंडेड डीएनए बन गया था with the help of auto radiography.
ठीक है, तो तभी पता चलता है कि अगर तो उसने कॉम्प्लीमेंट्री अपनी कॉपीज़ ढूंढ ली तो इसका मतलब है कि दोनों का, उस जीनोम डीएनए का और जो दूसरा जो हमने सैंपल जो डाला था उसका डीएनए मैच कर गया। और अगर कॉम्प्लीमेंट्री नहीं बना तो इसका मतलब है कि दोनों सैंपल का और उसका डीएनए आपस में मैच नहीं करता है। अब इस पिक्चर में देखिए, ये जो पूरा प्रोसेस मैंने आपको समझाया इसको मैंने समराइज़ किया है इसमें कि डीएनए को सपोज करो एक टेस्ट ट्यूब में ले लिया जाता है, उसको उसके बाद डीएनए को इलेक्ट्रो ये जो एंडोन्यूक्लियसिस जो एंजाइम्स होते हैं वो उसको छोटी छोटी स्मॉल फ्रेगमेंट फ्रेगमेंट्स में काटते हैं। फिर gel electrophoresis की हेल्प से डीएनए की जो बैंड्स हैं उनको अलग अलग किया जाता है। फिर डीएनए को ट्रांसफ़र किया जाता है उन सेगमेंट्स को ऑन the nylon sheet. फिर उसकी hybridization होती है और एक्सरे या रेडियो ऑटोग्राफिक से इसको देखा जाता है, इन सेगमेंट्स को मैच किया जाता है। Now these bands give a characteristic pattern for individual D N A. अब ये जो बैंड्स हैं ना बच्चों, ये सभी इंडिविजुअल्स के लिए डिफरेंट होते हैं। चाहे तो जो ट्विंस भी होते हैं वो भी आपस में नहीं मिलते, एक्सेप्ट जो मोनोजाइगोटिक ट्विंस होते हैं, जो आइडेंटिकल ट्विंस होते हैं, उनके बैंड्स हो सकता है कि वो मिलते हैं। ठीक है, यहाँ पर इस पिक्चर में देखिए फाइव इंडिविजुअल्स, ये individual one, individual two, three, four and five, in five individuals के जो बैंड्स हैं वो आपस में बिल्कुल भी नहीं मिलते। इसका मतलब they are not related to each other. Now sensitivity of this technique has been increased by the use of P C R. इस पीसीआर टेक्निक से ये जो DNA fingerprinting की टेक्निक है, इसको यूज़ करने से, इसको पीसीआर को कहते हैं पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। इसके बारे में आप नेक्स्ट आने वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे, बायोटेक्नोलॉजी के जो चैप्टर्स हैं उनमें आप पढ़ेंगे। इस टेक्निक को यूज़ करने से जो हम और एम्पलीफाइड व्यू को, इन फ्रेगमेंट्स के एम्पलीफाइड व्यू को हम देख सकते हैं और पीसीआर से इस DNA fingerprinting की टेक्निक को बहुत हेल्प मिली है। नो बच्चों, अब हम देखें कि इसका यूज़ कहाँ होता है। फर्स्ट is paternity issues, है ना। कभी कभी जो फादर्स हैं वो क्लेम नहीं कर, करते हैं किसी चाइल्ड को, या कभी कभी एक चाइल्ड क्लेम करता है कि yes he is my father. तो पैटर्निटी इशू को या इनहेरिटेंस जो केसेस हैं कि ये प्रॉपर्टी का फिर इनहेरिट कर सकता है कि नहीं कर सकता, तो ये जो इनहेरिटेंस के केसेस हैं इनको सॉल्व करने के लिए DNA fingerprinting का बड़ा रोल है। अब देखिए यहाँ पर इस पिक्चर में देखिए, ये जो चाइल्ड है, ये आपको पहले ये पता होना चाहिए कि इसका जो भी डीएनए है ये हाफ बनता है मदर से और हाफ आता है फादर से। ये तो आपको पता ही है क्योंकि दोनों के क्रोमोसोम्स मिलके तो ये एक जाइगोट बनाते हैं। सो, यहाँ पर देखिए ये जो चाइल्ड है इसका फर्स्ट बैंड जो है ये इसने मदर का नहीं लिया, और जो सेकंड बैंड है ये वाला, ये इस डैड का भी हो सकता है और इसका भी हो सकता है, है ना। इसका मतलब फर्स्ट डैड तो है ही नहीं। अब जो सेकंड बैंड है ये यहाँ से आया इसको मदर से। अब जो ये जो थर्ड बैंड है ये भी आया मदर से। फोर्थ बैंड जो है ये इस फादर से तो आया, मगर जो फिफ्थ बैंड ये यहाँ से हम कह सकते हैं, बट यहाँ पर इतना डीएनए इस फादर का, इसको कोई भी इसका इस डीएनए का पोर्शन नहीं आया। इसका मतलब हुआ कि half of the D N A जो है वो इस डैड से इसने कैरी नहीं किया। तो ये बैंड जो है, अब this band जो है वो ये वाला बैंड इसने कहाँ से लिया, ये इस फादर से, और ये वाला बैंड भी इसी फादर से, और नेक्स्ट बैंड जो है ये इस मदर से। ओके, तो इसका मतलब हुआ कि this dad, dad three जो हैं, जो क्लेम कर रहे थे कि ये मेरा चाइल्ड है, तो dad one and dad two are not his fathers, dad three is his father. Number two, forensic science में क्राइम केसेस को सॉल्व करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। जैसे आप देखिए क्राइम सीन पे आपने देखा था कि जो जब वहाँ से सैंपल लिया गया ब्लड का और डीएनए प्रोफाइल्स को मैच किया गया, उस सैंपल को भी वो मैच करते हैं, वो लेते हैं वहाँ का डीएनए। और जो सस्पेक्ट थे, पुलिस ने तीन सस्पेक्ट को पकड़ा था, इन तीनों में से देखा कि किसका डीएनए मैच करता, क्राइम सीन सीन का जो डीएनए था वो ये था, और सस्पेक्ट टू का डीएनए के बैंड जो हैं वो भी इसके साथ बिल्कुल एग्जैक्टली मैच करते हैं। इसका मतलब ये जो दाढ़ी वाले बाबा हैं, he was the criminal. Now third और मोस्ट इम्पॉर्टेंट यूज़ है कि आर्म्ड सर्विसेज में इंस्टेड ऑफ डॉग टैग्स या डेंटल रिकॉर्ड्स या ब्लड टाइप्स की जगह इस फिंगरप्रिंटिंग का यूज़ किया जाता है। uh, ये जो आर्म्ड फोर्सेस के जो आर्मी पर्सन्स होते हैं जो कभी गुम हो जाते हैं, तो उनके डीएनए को पहचानने के लिए, उनकी आइडेंटिफिकेशन करने के लिए। ऐसे ही नाइन इलेवन का जो टेररिस्ट अटैक था उसमें भी बहुत सारे विक्टिम्स को पहचानने के लिए डीएनए fingerprinting का यूज़ किया गया। मोर ओवर मेडिकल यूजेस भी हैं DNA fingerprinting की। जो आर्गन डोनर्स होते हैं, जब किसी को किडनी, जैसे आपने सुना होगा ट्रांसप्लांटेशन होती है एटसेट्रा, उसके लिए भी पहले जब मैच कराते हैं तो कौन सा मैच कराते हैं, डीएनए का मैच कराते हैं, ठीक है। ऐसे ही डायग्नोजिंग इनहेरिटेड डिसऑर्डर्स, तो कि कोई कई बारी फैमिलीज़ में कुछ डिसऑर्डर्स जो होते हैं वो from one generation to another generation transfer हो रहे होते हैं, तो उससे भी उनको डीएनए fingerprinting से उनको डायग्नोज करने में हेल्प मिलती है, और जेनेटिक डिसऑर्डर्स की रिसर्च में भी ये बड़ी हेल्पफुल है।
Now बच्चों, ये जो पिक्चर है ये आपका होमवर्क है। ओके, ये एक मॉम के डीएनए के बैंड्स हैं और ये हैं फादर के डीएनए के बैंड्स। ओके, ये टू डॉटर्स हैं और टू सन्स के बैंड्स हैं। आपने मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि कौन कौन सी डॉटर या सन जो हैं ये इन पेरेंट्स के बच्चे हैं। ओके, तो आपने याद रखना है कि आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर करना है और अपने और फ्रेंड्स के साथ, अपने और नियर्स एंड डियर्स के साथ इसको शेयर करना है। Thank you very much for watching my video. अपने नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे।